पिछले कुछ सालों में बिहार के पंचायत में पढ़ी लिखी लड़कियों और महलाओं की भागिदारी काफी तेजी से बढ़ रही है इनमें से कुछ नहीं जैसे प्रतिष्ठित संस्थान में पढ़ाई की है तो कुछ B.H.U की स्टूडेंट्स रह चुकी है इन्होंने अपनी कारियर की परवा किये बगैर पंचायत स्तर से जुरी और आज काई सारे महत्वपोण पदों पर आसीन होकर के नर्ने ले रही है आकांशा बासू खगड़िया जले के अलॉली की मुख्या है 2021 में उन्होंने पहली बार चुनाव लड़ा और जीता भी आकांशा ने T.M.B. युनिवोसिटी भागलपुर से B.S.C. फिजिक्स में ओनर्स किया JNU से वो मास्टर्स कर रही थी, साथ में UPSC की तयारी भी कर रही थी तबी उनके मुख्या पता की विरोधियों ने हत्या कर दी फिर उन्होंने पंचाय चुनाव लड़ने का फैसला किया चुनाव जीतने के बाद उनका सबसे पहला ध्यान लड़कियों के एजुकेशन पर गया या उन्होंने स्कूलों की मॉनिटरिंग करनी शुरू कर दी ताकि सिक्षक समय पर स्कूल पहुँझे साथी साथ घर जाकर लड़कियों को स्कूल आने के लिए प्रेडित भी किया उनका अगला प्रोजेक्ट उस हॉस्पिटल के काम को आगे बढ़ाना है जिसे उनके पता ने शुरू करवाया था वो कहती है कि रातो रात कुछ भी नहीं बदलता इसके लिए हर दिन कुछ नया करना होता है वहीं गर्मा देवी सिकरिया बेतिया के वार्ट संख्या 24 की मुख्या है बकसर से B.S.C. जूलोजी में ओनर्स करने के बाद उन्होंने अडवांस डिपलोमा एंड इंटीर डिजाइनिंग का कोर्स B.H.U. से किया 2017 में वो पहली बार मुख्या का चुनाफ जीती उसके बाद बेतिया नगर परिशुद की चेर्मेन बनी अपने पत पर रहते हुए उन्हाने अपने शेत्र में रोट डेवलाप्मेंट पर फोकस किया ड्रेनिस सिस्टम को सुधारा, कई पार्कों का निर्मान कराया अतिक्रमन की स्थिती को सुधारने के लिए कई महत्वपून कदम उठाए वाटर लॉगिंग के विवस्था को सुधारा गर्मा देवी का कहना है कि राजनीती में महिलाओं के एरिये बहुत सारे अफसर है इस शेत्र में महिलाओं को बड़ी संख्या में आना चाहिए वहीं फ्रेड़ना कुमारी जो की 24 साल की है वो मोतिहारी के तुरकॉलिया ब्लॉक में बेलवा राय पंचायत की मुखिया है उन्होंने मुझपरपुर से पीजी किया पंचायत में काम करने को लेकर वो काफी उत्साहित है महिला सशक्तिकारण, सिक्षा और कृषी पर कारे करने की उनकी यूजना है कृषी में नई तकनीकों पर वो खास ध्यान दे रही है मनरेगा के पेपर वर्क को उन्होंने खत्म कर लिया है मनरेगा के तहत उन्होंने फिर से काम करना शुरू कर दिया है पंचायत निर्मान को भी जोर शोर से करवा रही है वही तीन बच्चों की मा शोभा कुमारी गोह औरंगाबाद से जिला पारशद है उनके पता नकसल थे इसके बाब अबजूद भी उन्होंने राजवीती में आने का फैसला किया उन्होंने हिस्ट्री से पीजी किया जिला पारशद बनने के बाद उन्होंने महिलाओं के लिए सामोहिक सौचाले बनवाने का खास ध्यान दिया साथी साथ स्कूलों में लड़कियों की भागदारी बढ़ाने को लेकर भी काम किया माईलाओं के समस्या को लेकर वो काफी जागरुक रहती है और आगे बढ़ चटकर उसे सुलजाने का प्रयाज भी करती है तो ये थे बिहार की इन बेथियों की कहानी जो आज पंचायत स्तर पर कई सारे महत्वपूर्ण पदो परासीन है और अपने इलाके के लिए वो सारे महत्वपूर्ण परासीन है खुद ही ले रही है आज की सफलतर संगर्श भड़ी कहानी में तना ही अब बन रहे निउस प्यार के साथ धन्यवाद